1979 में mithun chakraborty की बॉक्स ऑफिस पर एक ऐसी फिल्म रिलीज हुई थी जिसने बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा दिया था। ये mithun chakraborty की उस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक थी। mithun chakraborty की इस फिल्म को डायरेक्ट किया था कमल शर्मा ने और इस फिल्म में म्यूजिक दिया था अनु मलिक ने। तो चलिए हम बताते हैं इस फिल्म से जुड़े कुछ रोचक तथ्य। mithun chakraborty की ये फिल्म जब बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई थी तो खासकर मुंबई में इस फिल्म का इतना ज़्यादा क्रेज हुआ कि 15 दिनों तक इस फिल्म के टिकट नहीं मिल रहे थे। इस फिल्म के सारे शोज़ हाउसफुल जा रहे थे और mithun chakraborty की एक्टिंग लोगों को इतनी ज़्यादा पसंद आ रही थी कि लोग बार-बार सिनेमाघरों में जाकर mithun chakraborty की एक्टिंग को देखकर एंजॉय कर रहे थे। और साथ ही mithun chakraborty के ऊपर फिल्माया गया एक गाना इतना ज़्यादा सुपरहिट हुआ कि लोग सिनेमा हॉल में जाकर उस गाने पर डांस करते थे और पर्दे पर पैसे सिक्के फेंक कर एंजॉय करते थे। ये गाना था julie julie। ये गाना उस दौरान भी इतना बड़ा सुपरहिट हुआ था कि लोग इस गाने पर शादी ब्याह में डांस किया करते थे और आज भी ये गाना इतना सुपरहिट है कि लोग आज भी शादी ब्याह में इस गाने को ज़रूर बजाते हैं। इस फिल्म में mithun chakraborty के साथ sanjay dutt और govinda सपोर्टिंग रोल में नज़र आए थे और पब्लिक को भी इन तीनों की अदाकारी बहुत पसंद आई थी। mithun chakraborty की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर इतनी बड़ी सुपरहिट हुई कि इस फिल्म ने अपने लागत से 4 गुना ज़्यादा पैसे की कमाई की थी। ये फिल्म मात्र 2 करोड़ रुपए में बनाई गई थी, लेकिन इस फिल्म ने 8 से 9 करोड़ रुपए की कमाई कर डाली थी। mithun chakraborty के उस दौर में मिथुन की 10 से 12 फिल्में एक साल में रिलीज हुआ करती थी। अगर mithun chakraborty की अगली कोई रिलीज नहीं होती तो ये फिल्म 15 से 20 करोड़ रुपए का कलेक्शन करती। लेकिन mithun chakraborty का फार्मूला ऐसा था कि फिल्म अगर सुपरहिट हो गई है तो उसे निकालकर अपनी दूसरी फिल्म को रिलीज कर दिया करते थे। तो ये था mithun chakraborty का जलवा। वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.